हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है Laxmi kitchen में एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं मूली के पत्तों की और बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार recipe. तो यहाँ पर मैंने ले ली है दस से बारह मूली ले ली है, जिसको देखिए फ्रेंड्स मैंने अच्छा सा धोकर उसके पत्तों को और मूलियों के साथ में कट कर लिया है। और ये देखिए इस प्रकार से पूरे कटिंग कर ली है हमने इसकी। तो अब इसको हमें क्या करना है, अच्छा सा वॉश करना है और वॉश करके हम इसको कुकर के अंदर डाल देंगे और इनको उबालेंगे। कम से कम भी आठ दे दस हम सीटियों को हम लगाएंगे कुकर के अंदर। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने धो के कुकर के अंदर डाल दिया है। अब इसमें पानी डाल देंगे। पानी मैं यहाँ पर थोड़ा डाल रही हूँ क्योंकि मूली के अंदर खुद ही पानी होता है, इसलिए मैंने यहाँ पर एक कप पानी का डाला है, ज़्यादा नहीं डालेंगे पानी हम। तो फ्रेंड्स और इसके ऊपर ढक्कन लगा देंगे और ढक्कन लगाने के बाद में इसको हम बंद कर देंगे। ये टोटल मैंने थोड़ा थोड़ा करके पानी एक कप पानी के करीब डाल दिया है इसके अंदर। और मैंने ये पानी थोड़ा गर्म करके लिया है, तो ये कोई ज़रूरी नहीं है, आप इसमें ठंडा भी डाल सकते हैं। और कुकर के ढक्कन को बंद कर दीजिए और इसको कुकर पर गैस के ऊपर चढ़ा दीजिए और इसे हमें विसल लगानी है आठ से दस। तो फ्रेंड्स जो मेरे चैनल में नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसके आगे जो बेल आइकन बटन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। देख सकते हैं आप उबलकर ये एकदम बिल्कुल नीचे बैठ चुकी हैं और ये हमारी उबलकर तैयार हो चुकी है। मैं आपको हाथ से इसको दबाकर दिखा रही हूँ, बिल्कुल सॉफ्टनेस के साथ हो गई है हमारी बिल्कुल। तो अब इसे हमें क्या करना है, ठंडा कर लेना है और इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो हम छलनी की सहायता से निकाल देंगे, ये आप देख सकते हैं। और इसको अब इस तरीके से हम दबा लेंगे और ये देखिए इसे हाथ की सहायता से इस तरीके से बीचने ताकि जो इसका एक्स्ट्रा पानी और है वो भी निकल जाए। और इसको आप या तो मिक्सर के अंदर कर लीजिए, इसका पेस्ट बना लीजिए, या फिर हाथों की सहायता से दबा दबा कर इसको कर लीजिए। तो मैं फ्रेंड्स इसको हाथों की सहायता से ही दबा दबा के इस तरीके से इसका पानी निकाल दूंगी। और इस तरीके से जो हम सब्जी बनाएंगे बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही हेल्दी होती है। तो फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए फ्रेंड्स मैंने इसको हाथ की सहायता से दबा दबा के इसका पूरा पानी निकाल दिया है और बिल्कुल ड्राई हो चुका है ये। तो अब इसको इस तरीके से खोल लेते हैं और अब चलिए गैस की तरफ, गैस पर एक रख लेते हैं कढ़ाई और उसमें डाल देते हैं ऑयल। ऑयल हम यहाँ पर सरसों का यूज़ कर रहे हैं, आप चाहें जो भी आपके घर में जो भी आप यूज़ करते हो वो कर सकते हैं। एक बड़ा चम्मच सरसों का ऑयल मैंने इसमें डाल दिया है। तो फ्रेंड्स ऑयल हमारा अच्छा सा गर्म हो चुका है। अब इसमें एक चम्मच डाल दिया मैंने जीरा और इसी के साथ मैं इसमें आधा चम्मच के करीब हींग डाल दूँगी, क्योंकि जब हमारी सब्जी कोई भी बनाए उसमें हींग डालना ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पर आधा टेबल स्पून के करीब हींग डाल दी है। हींग भी अच्छे से चटक कर तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स अभी नवरात्रे चल रहे हैं, तो नवरात्रों के अंदर हम इसमें लहसुन प्याज का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे और बिल्कुल सिंपल तरीके से ये कटोरी दही ले लिया है मैंने, इसके अंदर नमक डाल दिया स्वाद के अकॉर्डिंग, हल्दी पाउडर आधा टेबल स्पून, धनिया पाउडर एक चम्मच और लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच। बिल्कुल सिंपल तरीके से और बिल्कुल सिंपल ही सब्ज़ी बनाएँगे हम आज। तो बस इसमें ज़्यादा कुछ हमें नहीं चाहिए, बस कुछ मसाले ही डालेंगे इसके अंदर। जो हम नमक मिर्च हम जो हम डेली यूज़ में सब्ज़ी में डालते हैं बस वही डालेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं डालेंगे। और एक चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर भी डाल दिया है। इसको अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं और अभी इस दही को हम इस तड़के में डालेंगे और इसको अच्छा सा फ्राई करेंगे ताकि ये फटे नहीं। और इधर हमने जो मूली के पत्ते और मूली को उबाल के पहले से उनको तैयार करके रख लिया था। और इधर देखिए इसमें डाल देती हूँ मैं इसको। और इसको दही को हमें डालने के बाद में छोड़ना नहीं, क्योंकि अगर दही हमारे छोड़ देते हैं तो दही फट जाती है और इससे सब्ज़ी अच्छी नहीं बनेगी, तो इसलिए हमें छोड़ना नहीं है, इसको लगातार चलाते रहना है। और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनेगी और बिल्कुल सिंपल तरीके की सब्ज़ी है। और नवरात्रों के लिए है, जिसमें ना ही तो हमने कोई लहसुन प्याज कुछ भी नहीं डाला है। तो जो नवरात्रि के व्रत रखते हैं, एक समय भोजन खाते हैं, उनको इसी तरह की सब्ज़ी बना के खानी चाहिए ताकि उसमें लहसुन प्याज वगैरह का यूज़ ना किया जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, इस ग्रेवी को हम अच्छा सा भून लेते हैं, इसको अच्छा सा उबलने देते हैं ताकि इसमें कोई भी फटने का चांस ना रहे। तो देख सकते हैं आप, इससे अच्छी सी उबल कर तैयार हो चुकी है ये। और अब इसमें हम डालेंगे जो हमने मूली के पत्तों को निचोड़ के रखा था उसको इसमें डाल देते हैं। और जैसे हम इसमें डालेंगे ये पूरा ऑब्जर्व कर लेती है मूली के पत्ते और मूली जो इसमें पूरे ऑब्जर्व कर लेगी। तो आप देख सकते हैं मैं पूरा इसमें डाल रही हूँ। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया उनका बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि मैंने ये जो मूली के पत्तों की सब्ज़ी है वो कैसे बनाई है। और साथ में मूली तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी है और ये हेल्दी सब्ज़ी होती है। मूली हमें बहुत अच्छी, हमारे डाइजेशन को भी अच्छा रखती है और इसकी तासीर ठंडी होती है तो ये खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। तो अभी सर्दियों के मौसम में मूली खूब आ रखी है और अच्छी लगेगी सभी को। तो फ्रेंड ज़रूर ट्राई कीजिएगा और muli ki sabji ज़रूर बना कर खाइएगा। और इसे बनाने में ज़्यादा झंझट भी नहीं है और जन जल्दी बनने वाली सब्ज़ी है ये। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस प्रकार से आप इसको उबालिए और बस पीस कर डाल दीजिए। बस सिंपल सी सब्ज़ी है और ना ही इसमें कोई हमें ताम झाम करने की ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स सब्ज़ी हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। इसको देखिए, वैसे तो हमारी मूली के पत्ते उबले हुए थे ही, मसाला हमने पहले ही पका लिया था। बस इसको अच्छा सा मिक्स करना है ताकि ये अच्छा सा इसके अंदर मिक्स हो जाए, फीकापन ना रहे इसका। इसीलिए हमने इसके अंदर दही का यूज़ किया है, ना कि टमाटर प्याज लहसुन हमने कुछ भी यूज़ नहीं किया। बिल्कुल सिंपल तरीके से ये सब्ज़ी बनाई है और बहुत ही टेस्टी बनेगी फ्रेंड्स ये सब्ज़ी। तो वीडियो को अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, सब्ज़ी हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। अब गैस का फ्लेम कर देते हैं बंद और सब्ज़ी को हम अलग बर्तन में करेंगे सर्व। तो ये देखिए कितनी प्यारी सब्ज़ी लग रही है, इसका कलर भी बहुत सुंदर आ चुका है। आप इसके अंदर कोई भी अगर अदर मसाले डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाई है।
क्योंकि ये नवरात्रों में खाने वालों के लिए बनी है तो इसलिए इसमें कुछ भी ज़्यादा हम नहीं डालेंगे, बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाएँगे। तो इसे मैं अलग बर्तन में सर्व कर रही हूँ। बिल्कुल ड्राई बनी है और इसे खाने के लिए आप इसको बगैर रोटी के भी खा सकते हैं, बिल्कुल ड्राई बनी है एकदम ये। तो thank you, bye bye. Comment करके ज़रूर बताइएगा और मिलते हैं एक ऐसी सिंपल सी और आसान सी recipe के साथ Laxmi kitchen. तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की ये मूली के पत्तों की सब्ज़ी आपको कैसी लगी।